आज की कहानी है ब्रिटेन से दिव्या माथुर की nili diary. सुनिए vaidehi के स्वर में। रमन रिजवान की nili diary में एक साथ दो नाम जुड़ने जा रहे थे। उसकी धड़कन की रफ्तार कई दिन से तेज थी। वह बहुत तनाव में था। जब भी वह एक नई औरत के शिकार पर निकलता, कुछ ऐसा ही होता था। अपनी काबिलियत पर उसे कोई शक नहीं था और इसीलिए उसकी nili diary मेज पर खुली रखी थी कि कब वह अपनी नई पड़ोसन रीमा कपूर का नाम उसमें लिखे। एकाएक न जाने क्या हुआ कि अट्ठानवे के अंक पर पहुंचते ही रमन की nili diary में प्रविष्टियां अचानक रुक गईं और एक शतक पूरा करने के लिए उसे पूरा एक साल लंबा इंतज़ार करना पड़ा। ऐसा नहीं था कि औरतों की कमी थी, पर वह ही न जाने क्यों नकचढ़ा हो गया था। पहले वह किसी भी ऐरी गहरी नत्थू खैरी औरत के साथ शाम गुजारने के बाद सहवास के लिए तैयार हो जाता था, पर अब हर युवती में उसे कोई ना कोई खामी नजर आ जाती। उसकी पुरानी माशूकाओं के विचार में स्थायी संबंध बनाने को आतुर युवतियां अब रमन से सावधान रहने लगी थीं, क्योंकि रमन एक आज़ाद भंवरा था जो किसी फूल पर बैठने को तैयार नहीं था। रमन की उत्तेजना ने एक कुटिल ख्वाहिश को जन्म दिया। अपने शतक को पूरा करने के लिए उसे सिर्फ दो औरतों की ज़रूरत थी और एक साथ तीन विकल्प उसके पड़ोस में आ बसे थे। अधेड़ उम्र की रीमा, रीमा की नई नवेली खूबसूरत बहू स्नेहा और अल्लड़ बेटी जारा, जो एक पका आम थी। रमन के पेड़ हिलाने भर की देर थी। रीमा जी, मैं शॉपिंग जा रहा हूँ, do you need something from the supermarket? कुछ ज़रूरत हो तो शर्माइएगा नहीं। नई पड़ोसन होने के नाते रीमा के घर के चक्कर बात बात में लग रहे थे। ज़ारा और स्नेहा से भी अधिक चंचल रीमा सदा खिलखिलाती रहती थी, विशेषतः जब रमन आसपास हो। जानते हुए भी कि ज़ारा और स्नेहा मनी मन उसका मजाक उड़ा रही थी, रमन को इसकी ज़रा भी परवाह नहीं थी। वह जानता था कि इन दोनों के नाम भी उसकी nili diary में जुड़ने वाले थे। अभी जो वह उसको इग्नोर कर रहा था, ये उसकी केवल एक चाल थी। रीमा भी कोई कम शातिर नहीं थी, किंतु रमन का चार्म उसके सिर चढ़कर बोल रहा था। ऊपर से वह दर्शाती कि ये हंसी मजाक उसके लिए सिर्फ एक मनोरंजन था, किंतु अंदर ही अंदर रमन से निकटता के लिए वह तड़प रही थी। जब से रमन ने रीमा के कंधे और पीठ की मालिश की थी, उसका तन बदन रमन के आगोश के लिए मचल रहा था। रीमा का पति मनोज और बेटा अमर दोनों अपने आयात निर्यात के धंधे की वजह से अधिकतर बाहर ही रहते थे और जब कभी वे विदेश में आयोजित प्रदर्शनियों में भाग लेने जाते तो हफ्तों वहीं टिके रहते। उन्हें विदेशी मस्ती का चस्का लग चुका था। लंदन में होते हुए भी वे रात के एक या दो बजे से पहले कभी घर नहीं लौटते थे और इसलिए उन्होंने अपनी बीवियों को भी ढील दे रखी थी ताकि वे झिकझिक न करें। तीन तीन खूबसूरत और तन्हा औरतों को मन बहलाने के लिए कुछ तो चाहिए। उनके कुशल क्षेम लेने और उनकी शिकायतों के अंबार में डूबने को बेचैन उनका पड़ोसी रमन जल्दी ही उनकी आंखों का तारा बन गया। मैं हूं ना, कहते हुए रमन सुबह शाम हाजिर हो जाता। वे कितनी भाग्यशाली थीं कि एक नई जगह आकर घर बसाने में उन्हें कोई परेशानी नहीं हुई थी। नौकर, चाकर, माली, ड्राइवर सभी का इंतज़ाम रमन ने एक हफ्ते में कर दिया था। मनमौजी, मोटे ताजे और आलसी बाप बेटा फूले नहीं समा रहे थे। उनके हाथ हिलाए बिना उनके घर की औरतें संतुष्ट थीं। उनसे रमन ने भी दोस्ताना गांठ लिया था। मनोज के शब्दों में वे उसे यूज़ कर सकते थे। वे यह नहीं जानते थे कि असल में रमन उनकी बीवी, बहू और बेटी को यूज़ करने के लिए पेच लड़ा रहा था। ज़ारा का तो मन आ गया था रमन पर। एकल, कुंवारा, अमीर और बेहद आकर्षक, और क्या चाहिए एक 26 साल की तलाकशुदा लड़की को। स्टेट एजेंट होने के नाते रमन बहुत होशियार और बातूनी था। वह आता तो रीमा के न चाहते हुए भी ज़ारा उसके पास आ बैठती। वह माने बैठी थी कि एक वही रमन की सही हकदार थी। बूढ़ी होने को आई पर अभी तक छमक छल्लो बनी घूमती हैं। ज़ारा को माँ पर मनी मन गुस्सा आता कि वह कबाब में हड्डी बनी उन दोनों के बीच में बैठी रहती थी। स्नेहा रमन के लिए मसाले वाली चाय तो बनाना। जैसे ही रमन बैठक में पहुंचता, रीमा बहू से कभी चाय तो कभी शरबत बनाने को कहती। बस एक स्नेहा ही थी जो अपने ऊपर काबू रखने के प्रयत्न में लगी थी। सास और ननद का तो कुछ नहीं जाएगा, वही बदनाम हो जाएगी। नई नवेली दुल्हन को छोड़कर अमर पूरे समय पिता के धंधे में लगा रहता। एक हफ्ते के हनीमून से क्या होता है? स्विट्ज़रलैंड भी उसे कहाँ चैन था। हर दस मिनट में रीमा या ज़ारा का फ़ोन आ जाता और घंटों यूं ही बीत जाते।
लैपटॉप लैब में लिए अमर उन्हें और अपने अन्य दोस्तों को स्विट्ज़रलैंड की तस्वीरें दिखाता रहता और स्नेहा बालकनी में तन्हा खड़ी सुनसान वादियों को अपनी स्वप्निल आंखों में उतारती और मन में उन्हें संभाल के रखती जाती। उसे हमेशा एक डर बना रहता था कि न जाने कब वे उसे मैके जाने को कह दें। उसे सहारा देने वाला कौन था यहाँ? उसकी एक छोटी सी गलती भी नज़रअंदाज नहीं की जा सकती थी। बिजनेस के सिलसिले में जब कभी अमर के साथ जाना भी पड़ जाता तो स्नेहा को कुड़ने के सिवा और कुछ नहीं मिलता था। ढेरों महिलाएं हैं, गॉर्जियस हैं अथवा माय डार्लिंग कहती हुई अमर को आलिंगन में ले लेती और वह उन्हें चूमता चाटता रहता बिना यह सोचे कि उसकी लाचार पत्नी पर क्या गुजर रही होगी। फिर किसी की कमर में हाथ डाले अमर स्नेहा को किसी के साथ अकेला छोड़कर घंटों गायब हो जाता। Don't be so backward Sneha, try to enjoy yourself. Sneha के शिकायत करने पर अमर कहता तो उसे लगता कि वह सचमुच गंवार थी। गांव में पली बढ़ी स्नेहा को जब देखो तब ताने ही सुनने को मिलते, कभी रीमा और ज़ारा के तो कभी पति के। रमन कभी स्नेहा से बात करने की कोशिश करता तो रीमा और ज़ारा उसे ऐसे घूरती कि जैसे उसने कोई पाप कर दिया हो। रमन जब उसे बेचैन और गहरी नज़रों से देखता तो स्नेहा को लगता कि वह केवल उसी को ही चाहता था और केवल उसी के लिए घर के चक्कर भी लगा रहा था। स्नेहा रात को उसी के सपनों में खोई सो जाती और एक नई उमंग लिए उठती, उसे नहा धोकर अच्छे से तैयार हो जाना चाहिए, न जाने कब रमन आ जाए। चाय पकड़ाते उंगलियों का छू जाना ही उसे घंटों के लिए उद्वेलित कर जाता। उधर ज़ारा को किसी की कोई परवाह नहीं थी। उसे तो लगता था कि जब भी वह चाहेगी रमन उसकी झोली में आ गिरेगा। और किसके लिए चक्कर लगा रहा था वह उनके घर में आने का कोई तो बहाना चाहिए उसे। मम्मी के कंधों की मालिश भी वह ज़ारा के लिए ही तो कर रहा था। उसे विश्वास था कि रमन जल्दी ही उसे प्रपोज करेगा। वह बहुत उत्कंठित थी। वह नहीं जानती थी कि रमन के लिए विवाह एक गोपनीय अंत्येष्टि की रस्मों को निभाने जैसा था, जिसके मुआवजे में शोकातुर दूल्हा दुल्हन जब चाहें तब संभोग कर सकते हैं, खुल्लम खुल्ला हनीमून के लिए जा सकते हैं और बच्चे पैदा कर सकते हैं। उपहार के बदले उनके यार दोस्त मुफ्त की शैंपेन पीकर अथवा इधर उधर मुंह मारकर क्षतिपूर्ति कर लेते हैं। पर जो न शैंपेन पीता हो, न ही इधर उधर मुंह मारने में विश्वास रखता हो, उसके लिए तो कुछ नहीं बचा।
जीवन भर एक ही औरत के साथ जिंदगी भर की झिकझिक में रमन नहीं पड़ने वाला। उसे तो डर था कि कहीं ज़ारा के गड़बड़ झाले में उसके दो अच्छे शिकार हाथ से न निकल जाएं। ज़ारा से अच्छी उसे रीमा और रीमा से अच्छी स्नेहा लगती थी। खैर, रमन की पांचों घी में थी। एक साथ तीन खाने भरने जा रहे थे उसकी nili diary के, जिसमें उन सभी औरतों के नाम हैं जिनके साथ वह सहवास कर चुका था। एक टिक लगाने भर की देर थी। उसकी नब्ज इतनी तेज चल रही थी कि उसे लगा कि शायद कहीं रुक न गई हो और न जाने कब उसका दिल निकल कर फर्श पर आ गिरे। उसके हिसाब से रीमा, ज़ारा और स्नेहा तीनों लगभग तैयार थीं, पर वह पशु पेश में था कि खेल कहाँ से शुरू किया जाए। उनमें से किसी एक को अलग से बुलाना टेढ़ी खीर था। ज़ारा सेफ बैठ थी और उसे हासिल करना उसके बाएं हाथ का खेल था, पर उसे लगा हाथ लगाने का मतलब था बाकी दो से हाथ धो लेना और स्नेहा को छूने का अर्थ था पूरे कपूर परिवार से दुश्मनी। रमन को लगा कि रीमा से ही खेल शुरू करना बेहतर होगा, क्योंकि वह अपने अवैध संबंध को गुप्त रखेगी। वह यह भी जानता था कि उसकी सबसे बड़ी लूट स्नेहा होगी, जिसके लिए वह कोई भी जोखिम उठाने को तैयार था। पिछले पंद्रह सालों में वह अट्ठानवे औरतों के साथ सो चुका था। हालांकि उसका मन अब किसी हसीना को देखकर पहले की तरह मचलता नहीं था, पर उसे अपनी nili diary के अधूरा छूट जाने की बहुत फिक्र थी। So so could have been better या ज़्यादा से ज़्यादा गुड जैसी टिप्पणियों से भरी थी उसकी nili diary के पन्ने। न जाने क्यों उसे विश्वास हो चला था कि स्नेहा के नाम के आगे ही उत्तम लिखा जाएगा। एक नज़र में ही वह जान गया था कि वह आम युवतियों जैसी नहीं है। स्नेहा की अदम्य कामेच्छा को वह जैसे साफ देख सकता था, पर वह यह भी जानता था कि एडम और ईव के सेब खा लेने के बाद कुछ भी सही नहीं रहेगा। अपने एक दोस्त की स्टैग पार्टी के लिए रमन को उस रोज़ मैनचेस्टर जाना था और यही एक बहाना लिए वह कपूर के यहाँ दोपहर को गया था, ये सोचकर कि शायद रीमा और ज़ारा सो रही होंगी और उसे स्नेहा से बात करने का मौका मिल जाएगा। Oh dear, what will you do without you? Reema की कमर बड़े अंदाजे में झूली। दरवाजे की घंटी बजते ही वह दौड़ी चली आई थी। Don't worry Reema ji, I am at your service twenty four ten.
यहाँ से मैनचेस्टर केवल चार घंटे की ही तो ड्राइव है। स्नेहा रसोई के दरवाजे के पीछे अध छिपी खड़ी दिखी। I was only joking Raman, Raman के कंधे को प्यार से सहलाते हुए रीमा ने कहा। But Reema ji, I am serious, मेरा दिल दिमाग तो यहीं रहेगा आप सबके साथ। सबके साथ कहकर रमन ने ज़ारा और स्नेहा को भी लपेट लिया। दोनों ने यही समझा कि ये संवाद रमन ने उन्हीं के लिए बोला था। Can I come with you Raman to Manchester? Zara ने, जो अभी तक नाइट सूट में थी। No you silly girl, Raman अपने दोस्तों के स्टैग पार्टी में जा रहा है, वहाँ लड़कियों का क्या काम। अगर ज़ारा चलने को तैयार थी तो स्टैग पार्टी जाए भाड़ में। I have never been to a stag party mama, मैं अमर के कपड़े पहन के जा सकती हूँ, कांट I? ज़ारा ने ठुनकते हुए कहा। इस बार मनोज जी और अमर जी जब विदेश जाएंगे तो मैं आप सबको मैनचेस्टर घुमाने ले जाऊंगा, रमन ने वादा किया। तभी सिर में दर्द लिए अमर घर लौट आया। उसे हरारत सी थी। चलिए मैं आपको अभी डॉक्टर माथुर के पास ले चलता हूँ, रमन ने झट अपनी सर्विसेज पेश की। अरे नहीं रमन, थोड़ी सी थकान है, जर्मनी से लौटकर जेटलैग नहीं जा रहा, देखना कल सुबह तक मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगा। स्नेहा को बेमन से अमर के साथ ऊपर सोने के कमरे में जाना पड़ा। उसके जाते ही रमन भी घर लौट आया, यह कहकर कि वह लंबी ड्राइव के पहले आराम करना चाहता था। घर वापस आकर रमन ख्याली पुलाव पका ही रहा था कि उसकी दो पुरानी और स्थायी माशुकाएं आ टपकी। वह घबरा गया कि कहीं आशा और टीना को रीमा या ज़ारा न देख लें। कुछ बकबका दिया तो रमन को का बना बनाया खेल ही चौपट हो जाएगा। छोटे मोटे राज बांटने के लिए या फिर इश्क लड़ाने को जब उसे कोई नहीं मिलता तब ये दोनों ही काम आती थीं। इनसे बिगाड़ कर वह कहाँ जाएगा। जब कभी रमन का दमा बिगड़ जाता तो आयशा और टीना ही चौबीसों घंटे उसे गोद में लिए कभी उसका सीना मलती तो कभी उसकी पीठ सहलाती। ऐसी सेवा करती कि क्या रमन ने की माँ ने कभी की होगी। दस साल से वे दोनों पालतू कुत्तों सी उसके आगे पीछे पूंछ हिलाती घूम रही थीं। रमन के लिए तो वे अपनी जान भी दे सकती थीं। कपूर देवियों के मामले में भी आशा और टीना उसकी मदद कर सकती थी, पर रमन अपना शिकार हमेशा खुद ही करता था। रमन के मना करने के बावजूद आशा और टीना उसके साथ जाने की तैयारी के लिए बहाने से आई थी। वह बार बार उन्हें घर वापस जाने की सलाह दे रहा था, पर वे भी ऐसे कोई कच्ची गोलियां नहीं खेली थीं।
क्या बात है रमन, आज तुम टरका रहे हो, खुश मिजाज आयशा चटखारे ले लेकर बोलती थी, जैसे कि उसके मुंह में इमली रखी हो। हाँ, हम तो सोच के आए थे कि शाम को हम तुम्हें मैनचेस्टर ड्रॉप कर देंगे, कल सुबह तो तुम खड़े होने लायक भी नहीं बचोगे, गिलहरी सी फुदकती हुई टीना बोली। तुम लोग क्यों परेशान होती हो, मैंने सोच लिया है कि मैं ज़्यादा नहीं पीऊँगा और जाने से पहले मैं ज़रा आराम करना चाहता हूँ। तो हम कब रोक रही हैं, तुम करो आराम। हम लोग तो प्लान बनाकर आए थे कि तुम्हें स्टैग पार्टी में छोड़कर हम लोग बेबी आंटी के साथ फिल्म देखेंगे और बढ़िया खाना खाएंगे, फिर कल सुबह तुम्हें घर छोड़ते हुए निकल जाएंगे। How nice of you, Raman अनुग्रहित था। कितना ध्यान रखती थी वे उसका। तुम जाके सो जाओ, कल के लिए मैं कुछ पका देती हूँ, पीने के बाद तुम्हारी तबीयत हमेशा ख़राब हो जाती है। आते ही कुछ खा लेना, अंधे को क्या चाहिए, दो आंखें। खाना बनाने के लिए आयशा सीधी रसोई घर में पहुंच गई। मेरे किचन का सत्यानाश नहीं कर देना, हमें पता है मिस्टर क्लीनलीनेस। रमन झक मारकर अपने सोने के कमरे में चला गया। तुझे तो खाने की ही पड़ी रहती है आयशा, अच्छे पड़ोसियों के नाते हम रीमा से मिलकर आते हैं, रमन तो हमें उनसे मिलवाने से रहा, फुदकती हुई टीना बोली। Are you serious Ayesha? Raman को पता लग गया तो? आयशा डोंगे में दाल भिगोती हुई बोली। फिर तो वह हमारी और भी चापलूसी करेगा कि कहीं हम उसकी पोल ना खोल दें। टीना के मुंह में जैसे किसी ने नींबू निचोड़ दिया हो। बात बिगड़ गई तो हम उसे कहीं नाराज न कर बैठे, आयशा ने कहा। वैसे भी अब हमें एक और रमन ढूंढ लेना चाहिए। तुमने देखा नहीं, रह रहकर रमन की नज़र रीमा के बंगले की ओर उठ रही थी, टीना बोली। आयशा ने आलू काटने शुरू कर दिए थे। बिखरे हुए छिलकों को सफाई पसंद टीना हाथ के हाथ डस्टबिन में फेंकती जा रही थी। रीमा एंड कंपनी चार दिन की मेहमान है, सो कॉल्ड भले घर की बेटी बहू न जाने कब किनारा कर जाए। वैसे भी उसकी nili diary में आज भी हम टॉप पर हैं, हमसे बिगाड़ कर वह कहाँ जाएगा टीना। ये हुई न बात, तुम्हारी खूबसूरती और मेरी वेल्चुअस बॉडी और हमारी सेक्सुअलिटी का क्या मुकाबला करेंगी ये माँ बेटी। होठों को गोल गोल करके चुंबन देने के अंदाज में टीमा बोली। बड़े दिन से हमने रमन की nili diary नहीं पढ़ी, रीमा एंड कंपनी के एंट्रीज पढ़नी चाहिए। अरे अभी तो वह पूरे परिवार को शीशे में उतार रहा है। कपूर साहेब और उनके बेटे को मैं हूं न कहकर दौरे पर भेजने वाला है। फिर देखना रमन की diary. बेचारे कपूर, आयशा ने आ भरते हुए पड़ोस की ओर देखते हुए कहा। बेचारे क्या, वे विदेश में मजे कर रहे होंगे और उनकी बीवियां यहाँ। तुम भी टीना बहुत ज़्यादा डायरेक्ट हो।
मुझे लाग लपेट नहीं पसंद आयशा, जो कहना है साफ कहती हूँ, इसलिए रमन मुझे पसंद करता है। कौन किसे पसंद करता है टीना? बेडरूम से बाहर आते हुए रमन ने पूछा। उसके कान रसोई में ही लगे थे। अरे तुम सोए नहीं? चलो मैं तुम्हारी मालिश कर दूं, बात बदलते हुए टीना बोली। अरे नहीं टीना, तुम्हारी तो पीठ में दर्द था, अब कैसा है? You know वो तो चलता रहता है। तो आओ, जाने से पहले मैं तुम्हारी मसाज कर दूं। इससे पहले कि टीना जवाब दे, बेंत की कुर्सी के पीछे खड़े होकर रमन उसके कंधे और पीठ मसलने लगा। टीना के आह उह से आयशा परेशान हो गई। उसके हाथों में जादू था। उसे मालूम था कि कौन से नाजुक पॉइंट्स दबाने से शरीर में कहाँ कहाँ आग लग सकती है। आयशा कब से तरस रही थी अपने शरीर पर रमन की उंगलियों की छुअन के लिए, और जब देखो वह टीना की मालिश करने लगता है। टीना और आयशा को फिक्र थी कि रमन भला उनके महंगे शौक कब तक पूरे करता रहेगा। आजकल अच्छे और अमीर पुरुषों की बहुत कमी हो गई थी। किसी ऐरे गहरे नत्थू खैरे के साथ तो उनका गुजारा हो भी नहीं सकता था। एक थिएटर ही देखने निकलो तो सौ पाउंड फुर्र से उड़ जाते थे। और फिर आजकल किसी का भरोसा भी तो नहीं किया जा सकता। देखने सुनने में अच्छे दिखने वाले पुरुष हत्यारे साबित होते और फिर न जाने क्या बीमारी पाले हों। रमन को तो वे सालों से जानती थी, कोई रिस्क वाली बात थी ही नहीं। शाम को टीना ने अपनी मर्सिडीज पोर्च से निकाली। आशा कूद कर आगे वाली सीट पर बैठ गई और झेपता हुआ रमन टीना के पीछे वाली सीट पर बैठ गया। अपने पोर्च में खड़ी जारा और रीमा की सारसनुमा गर्दनें रमन के पोर्च तक खींची चली आईं। Hello, we wanted to meet you, Tina ने चिल्लाकर कहा तो रीमा और जारा ने उन्हें यूं देखा कि उनकी नज़र रमन के घर की ओर तभी ही उठी थी। श्योर, जारा ने जवाब दिया। अब तक स्नेहा भी बाहर निकल आई थी। तीनों की घंटियां टनटना उठी। काश कि वह उन्हें खुद ही मिलवा देता। अब क्या जवाब देगा? ये औरतें भी खूब होती हैं, जब खुद मजे ले रही हों तो कुछ नहीं, पर जहां कोई और नजर आए कि इनका मुंह सूझा नहीं। वे लोग तुम दोनों को देखकर न जाने क्या सोच रही होंगी, रमन बुड़बुड़ाया। यही कि एक सिंगल आदमी की दो दो गर्लफ्रेंड्स और वो भी एक साथ, टीना ने मजाक में कहा। डोंट वरी रमन, हम तुम्हारे सच्चे आशिक हैं, हम ही तुम्हें इस दलदल से भी बाहर निकाल लेंगे, आयशा बोली। रमन को लगा कि बात शायद संभल जाएगी। वैसे भी तो आज नहीं तो कल उसे अपनी योजना इन दोनों को बतानी ही पड़ेगी। रमन, इन तीनों में से तुम्हें कौन सबसे ज़्यादा पसंद है? टीना ने पूछा। वो जो आखिर में छिपी खड़ी है, उसका नाम स्नेहा है, उनके घर की बहू।
Oh good God Raman, are you mad? Tina और आयशा की आंखें आश्चर्य से फैल गईं। स्नेहा से दूर ही रहना रमन, उसके हस्बैंड को पता चल गया ना तो तुम्हारा मर्डर करवा देगा, आयशा ने कहा। मैं कौन सा उसे भगा ले जा रहा हूँ? What about the बेटी? ज़ारा, वह तो पटी पटाई है, मैं ही उसे दूर रख रहा हूँ, डिवोर्स्ड है ना, उसके माँ बाप के दबाव में आकर कहीं मुझे उससे शादी ही न करनी पड़ जाए, रमन ने कहा। रमन के आग्रह पर कपूर के पोर्च के ठीक सामने टीना ने कार रोक दी। ये दोनों मेरे कॉलेज में थीं, टीना और आयशा। रमन ने जल्दी से सफाई पेश की। Nice to meet you guys, हम स्टैनमोर में रहते हैं, आपके कभी उधर तशरीफ़ लाइएगा। आयशा ने गर्दन बाहर निकाल कर कहा। Sure, you must come too, Reema ने जवाब दिया। लव टू। आशा ने हाथ से टीना की जांघ को दबाया कि वह चलती क्यों नहीं। Will miss you, Raman ने शर्माते और हकलाते हुए रीमा की ओर देखते हुए कहा तो टीना और आयशा ने अपनी आंखें आसमान की ओर उठाकर चर्चा किया। इंतहाए इश्क है, आगे आगे देखिए होता है क्या, आयशा बोली। मुझे लगता है कि कल वापस आकर इन तीनों पर मुझे फिर से मेहनत करनी पड़ेगी। रमन का दिमाग अभी भी तीन देवियों पर ही लगा था। कल हमें और कपूर्स को मिल्टन कीज वाले जयपुर रेस्टोरेंट में ले चलो ना, उनका खाना बेहद लजीज होता है, टीना बोली। हाँ, और उनकी एम्बियंस तो भाई वाह, तुम्हारी नई माशूकाएं झट से पट जाएंगी और हम उन्हें जता देंगे कि हम कबाब में हड्डियां बनने वालों में से नहीं हैं, आयशा ने कहा। रमन ने मन ही मन तय किया कि वापस आकर वह इन दोनों को तो नहीं, पर हाँ कपूर्स को वह ज़रूर जयपुर ले जाएगा। मैनचेस्टर से वे दोनों दोपहर को लौटे तो रमन ने बहाना करके आयशा और टीना को बाहर से ही टरका दिया, ये कहकर कि वह थोड़े खुमार में था और अब वह जमकर सोएगा। उनके जाते ही वह सीधा कपूर्स के यहाँ उन्हें न्योता देने पहुंच गया। आप सबको आना है विदाउट फेल। कपूर साहब और अमर को कह दीजिएगा कि आज काम से जल्दी वापस आ जाएं। रमन को आश्वस्ति चाहिए थी कि कोई बहाना बनाकर कहीं वे स्नेहा को घर में ही न छोड़ आएं, जैसे कि हर बुधवार और शुक्रवार को रात के आठ से दस बजे तक रीमा और ज़ारा घर की रखवाली के लिए स्नेहा को छोड़कर सेंट सेंट स्टीफन्स चर्च में सालसा नृत्य सीखने जाती थी।
मिल्टन कीन्स जाने के लिए तीनों महिलाएं ऐसे तैयार हुई थीं कि जैसे एक दूसरे को मात देना चाहती हों। अमर की कार में वे पांचों समा सकते थे, पर अब बिना कुछ कहे सुने ज़ारा रमन की कार में आ बैठी। रीमा चाह कर भी कुछ न कर सकी। बाप बेटा आगे और सास बहू अमर की कार में पीछे बैठी थी। रमन ने स्टार्टर में चिकन टिक्का और सीख कबाब के साथ आलू की टिक्की और छोले मंगवाए। कांटे छुरी से खाने में स्नेहा को दिक्कत हो रही थी और कपूर परिवार उसे ऐसे घूर रहा था जैसे वह उनकी बेइज्जती करवाने पर तुली हुई हो। नहीं नहीं रीमा जी, हाथ से खाने का मज़ा कुछ और ही है। एक्सक्यूज़ मी कहते हुए रमन ने एक टिक्का हाथ में उठा लिया तो अमर और मनोज की भी जान में जान आई और वे सब सहज होकर गपागप खाने लगे। स्नेहा की झुकी हुई पलकों के पीछे रमन ने ढेर सा आभार देखा। सभी ने स्वादिष्ट भोजन का भरपूर आनंद लिया। तीनों महिलाएं अंदर बाहर से भीग रही थीं, पर रमन की पूरी तवज्जो मनोज और अमर पर थी, जैसे कि वे उसके विशेष अतिथि हों। बाप बेटा दोनों भारी भरकम और ऊंचे लंबे थे, पर उनकी शक्ल बच्चों की सी थी। एक बार भी उन्होंने किसी से ये नहीं पूछा कि उन्हें खाना कैसा लगा, कि वे कुछ खा पी भी रहे थे कि नहीं। रात के करीब ग्यारह बजे लौटते समय ज़ारा ने अपना सिर रमन के कंधे पर टिका दिया और वह कुछ न कर सका। उसकी धड़कनों से लगभग दोहरी गति थी उसकी कार की। घर पहुंचने से काफ़ी पहले ही रमन ने ज़ारा को आगाह किया कि वह सीधे होकर बैठ जाए, जो ज़ारा को नागवार गुजरा। कार के रुकते ही वह खट से उतर गई और अपने पिता के पास जा खड़ी हुई। Let's have some coffee, Amar ने रमन को घर के अंदर आने के लिए इशारा किया। Oh no, it's too late. Raman जानता था कि बाकी सब तो सोफों पर पसर जाएंगे, बेचारी स्नेहा को ही भागदौड़ करनी होगी। वह यूं ही थकी हुई लग रही थी। बुधवार की शाम को जैसे ही रीमा और ज़ारा सालसा डांस के लिए घर से निकली, मौके का फ़ायदा उठाकर रमन जा पहुंचा स्नेहा के द्वार। पोर्च में खड़े दोनों देर तक बात करते रहे, पर चाहते हुए भी स्नेहा की हिम्मत नहीं हुई उसे अंदर बुलाने की। न जाने कब उसके ससुर और पति लौट आए। हमें लगता है कि ज़ारा दीदी आपको चाहती हैं, स्नेहा ने शर्माते हुए रमन से कहा। व्हाट? रमन ने हैरानी जाहिर की। जैसे आपको कुछ पता ही नहीं, वह शोखी में भरकर बोली।
Oh don't I don't know, मुझे तो ज़ारा बिल्कुल पसंद नहीं। रमन को लगा कि स्नेहा के प्रति उसकी रुखाई के बारे में जानकर स्नेहा को ठंडक पहुंची। ओह, उन्होंने तो पापा जी से बात चलाने को कहा है, चलिए मेरे बंगले में बैठकर बातें करते हैं। रमन ने उसे फुसलाने का प्रयत्न किया। स्नेहा जानती थी कि अकेले में क्या हो सकता था। रमन को वह बहुत चाहने लगी थी, पर कोई गलत कदम उठाने को तैयार नहीं थी। इधर उधर की हाँक कर रमन झक मारकर घर लौट आया। जैसा कि स्नेहा ने रमन को आगाह किया था, न्योता आ पहुंचा। शनिवार की दोपहर के भोजन पर कपूर ने रमन को आमंत्रित किया था। रमन ने बहाना बनाया कि सप्ताहांत पर उसके माँ और पिता आने वाले थे। फिर तो रीमा उसके पीछे ही पड़ गई कि उन्हें भी साथ लेकर आए। You can bring your girlfriends too, Reema ने हंसते हुए रमन को ताना मारा। नहीं नहीं रीमा जी, प्लीज़ आप मुझे गलत ना समझिए, they are just old friends. अरे भाई मजाक भी नहीं समझते, रीमा आंखें नचाते हुए बोली। We are not that orthodox Raman, भारी भरकम आवाज़ में ज़ारा जोर जोर से हंसने लगी। उसके स्वरूप में शर्म लिहाज का तो कोई नाम ही नहीं था। कपूर से मिलने के लिए रमन के माँ बाप भी बड़े उत्साहित थे। कुछ ज़्यादा ही खातिर हो रही थी उनकी। ज़ारा ठीक रमन की नाक के नीचे इतराए चली जा रही थी। उसने आज लखनवी कुर्ता और चूड़ीदार पैजामा पहना हुआ था, जिसमें से उसके बदन की भद्दी सिलवटें साफ झांक रही थी। दुपट्टे का एक पल्ला उसके बाएं कंधे पर अटका था और दूसरा बेलौस फर्श पर लिथड़ रहा था। रीमा ने जब उसे दुपट्टा ठीक से लेने को कहा तो उसने झल्ला कर दुपट्टे को उतार कर सोफे पर फेंक दिया। स्नेहा कहीं नजर नहीं आ रही थी। कपूर साहब उसमें अपना भावी दामाद देख रहे थे। खाना स्वादिष्ट था, पर घबराहट में रमन से खाया नहीं जा रहा था। यदि उनमें से किसी ने शादी की बात चला दी तो वो क्या करेगा? रमन के माँ बाप अपनी खातिर तवज्जो से बड़े खुश थे। लंदन में भला कौन किसी के आगे पीछे घूमता है? सेंट ऑल्बन्स में जहां हम रहते हैं लोग ऐसे ड्राई हैं कि पूछिए नहीं, रमन की माँ ने कह ही दिया। सेंट ऑल्बन्स तो बड़ी पौश जगह है, ज़ारा अपनी भद्दी आवाज़ में बोली तो रमन को लगा कि भैंस को जुकाम हो गया था। हाँ, it is spectacular, हमारा शॉपिंग सेंटर भी बहुत फेमस है। आप लोग एक दिन चक्कर लगाइए ना। रमन के पिता ने उन्हें दावत दी जो उन्होंने झट स्वीकार कर ली। बिना किसी औपचारिकता के न जाने कब कपूर परिवार के भारी भरकम एल्बम रमन की गोदी में रख दिए गए। माँ बाप को उठकर रमन के पास आकर बैठना पड़ा। अमर और ज़ारा भी आकर उनके कंधों पर लद गए।
एल्बम में वे अपने बचपन से लेकर अब तक के फोटो दिखाने पर तुले थे। गोल मटोल बच्चे अपने भारी भरकम दादा दादी, नाना नानी, मौसा मासी, पारिवारिक मित्रों के साथ हजारों तस्वीरों में थे और हर एक तस्वीर की कहानी सुनाते हुए उन्हें बड़ा मज़ा आ रहा था। आखिर में स्नेहा खीर लेकर आई। उसने हरे और सिंदूरी रंग की साड़ी पहन रखी थी। रमन को लगा कि उसका गुलाबी चेहरा कुछ पीला पड़ गया था और उसकी बड़ी बड़ी स्वप्निल आंखें उदास थीं। जावरा और रीमा के बस का तो कुछ नहीं था। स्नेहा ही शायद सुबह से एक टांग पर खड़ी थी। रमन को बहुत गुस्सा आया। चांदी की कटोरी पकड़ाते समय स्नेहा और रमन की उंगलियां छू गईं। दोनों को लगा कि जैसे उनके बदन में करंट दौड़ गया हो। बेटे, तुम तो किचन में ही लगी रही, तुमने तो अभी खाना भी खाया कि नहीं? माँ ने रमन के मन की बात पूछ ली। जी हाँ, वह साफ झूठ बोल गई। चांदी की कटोरियों में परोसी हुई खीर वह सबको देने लगी। जब तक वह रसोई में लौट नहीं गई, रीमा और जारा की नज़रें स्नेहा का पीछा करती रहीं, जैसे स्नेहा से उन्हें खतरा हो। ये तो अच्छा हुआ कि उसका मोबाइल गनगना उठा, नहीं तो ज़ारा दो परिवारों के बीच अपने बेअदब और कामुक लतीफ़ों से सबका मनोरंजन करने चली थी। रमन जब भी उनके घर आता, ज़ारा उसे एक लतीफ़ा ज़रूर सुनाती और वह झेप के रह जाता। फोन पर भैंस की तरह रंभाती ज़ारा सबके दिलो दिमाग पर गाढ़ी धुंध सी छा गई। रीमा ने सबका ध्यान बटाना चाहा। लगता है कि खीर आपको अच्छी नहीं लगी, ज़ारा ने बनाई है, सुबह से रसोई में लगी थी, रीमा ने कहा। रमन का मन एकाएक उचट गया। अरे वाह, क्या स्वादिष्ट खीर बनाई है ज़ारा बेटी, तुम्हें तो इनाम मिलना चाहिए, माँ ने कहा। पर ज़ारा तो फोन पर व्यस्त थी। रीमा ने इशारे से ज़ारा का ध्यान माँ की ओर दिलाया तो उसने अपना हाथ हिला भर दिया। पूरे पच्चीस मिनटों के दौरान किसी से फ़ोन पर बड़ी बेहूदगी से बतिया रही थी। उसके माँ बाप ने भी शायद कपूर के मन की बात ताड़ ली थी और वे रमन की ओर उत्सुकता से देख रहे थे। रमन को लगा कि उसकी तबीयत सचमुच खराब हो चली थी। उसके माथे से पसीने चू रहे थे। क्या हुआ बेटा? माँ को चिंता हो। पता नहीं, लगता है कि वायरल शुरू हो गया है, मेरा सिर बहुत दुख रहा है। रमन यकायक उठ के खड़ा हो गया। कहता हुआ वह बिना पीछे की ओर देखे तेजी से बाहर निकल गया। थोड़ी देर में ही उसके माँ बाप के पीछे अमर और ज़ारा चले आए।
Do you need any medicine और समथिंग? ज़ारा ने पूछा। नहीं नहीं, मैं पैरासीटामोल लेकर सोने जा रहा हूँ, कल तक ठीक हो जाऊँगा। मुंह और नाक पर एक बड़ा सा टिश्यू लगाए रमन बोला। If you need anything just give us a tinkle, Amar ने कहा। रमन के मुंह से thank you तक नहीं फूटा। पूरा इतवार कपूर्स की बातें करते ही निकल गया। कपूर्स तो हमारी ऐसे खातिर कर रहे थे कि जैसे तेरे साथ ज़ारा का ब्याह रचाना चाहते हो। माँ ने टोह लेनी चाहिए। चश्मे के ऊपर से आंखें निकाले पिता भी रमन का चेहरा ताकने लगे। ज़ारा तलाकशुदा है, रमन ने बात वहीं दबा देनी चाहिए। तभी रीमा अपनी तलाकशुदा लड़की को कहीं तेरे पीछे न लगा दे। कैसे बेशर्मी से देख रही थी तुझे, मजाल है कि भाभी की परोसने में ही हेल्प कर दे, माँ ने कहा। होल्ड your horses माँ, मुझे ज़ारा में कोई इंटरेस्ट नहीं है। शुक्र है भगवान का, बहू हो तो स्नेहा जैसी, कितनी खूबसूरत लग रही थी, माँ बोली। कोई अंदाज़ा नहीं लग, लगा सकता कि रीमा जैसी स्मार्ट माँ और मनोज जैसे हंसमुख पिता की बेटी ऐसी रफियन होगी, पिता बोले। कैसी बनी ठनी बैठी थी रीमा, जैसे कहीं की महारानी हो, पिता की बात काटते हुए माँ ने कहा। रमन को अनमना देखकर वे जल्दी ही घर लौट गए। अपने मन से ही परेशान रमन को ये समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या करे। आज तक कभी उसे ऐसी कश्मकश से नहीं गुजरना पड़ा था। अभी तक न जाने कितने यूरोपियंस और एशियन लड़कियों के साथ उसने रातें गुजारी थी। अगली सुबह ही कौन और मैं कौन वाला हिसाब होता था। अभी तो हाथ पकड़ने का मौका भी नहीं मिला था और रमन की हालत पतली थी। यह स्वीकार करने को वह बिल्कुल तैयार नहीं था कि स्नेहा को चाहने लगा था। दूसरी तरफ उसे जल्दी से जल्दी अपना शतक पूरा कर लेने की पड़ी थी। वह इतना विक्षुब्ध था कि ठीक से सो भी नहीं रहा था। निन्यानवे का नंबर ही मनहूस था। nili diary के दिन शायद पूरे हो चले थे। बिस्तर में पड़ा रमन अभी इसी उधेड़बुन में था कि बैल बजी। उछलकर खड़ा हो गया। शायद टीना और आयशा न हो। अपने सोने के कमरे में से झांका तो दरवाजे पर ज़ारा को खड़े पाया। उसे देखते ही ज़ारा अपना एक हाथ जोर जोर से हिलाने लगी कि वह नीचे आए। अपने को कोसता हुआ कि उसने खिड़की से क्यों झांका, रमन गाउन पहनकर बेमन से नीचे आया। मम्मी ने तुम्हारे लिए काढ़ा बना के दिया है। रमन के हाथ में गरम गरम मग पकड़ाते हुए ज़ारा सीधी बैठक में चली आई। वह हथकचाया सा दरवाजे पर ही खड़ा रह गया। It's nice, Zara ने कमरे का मुआयना करते हुए कहा। You must stay away from रमन की बात पूरा होने से पहले ही ज़ारा उससे लिपट गई। I don't care, पूरे दो दिन से मम्मी मुझे रोके बैठी थी। रमन को लिए वह सोफे पर आ डटी। Let me take a bath, I will join you in a sec. We can take bath together if you like. शर्म को ताक पर रखते हुए ज़ारा ने अपना प्रस्ताव रखा। रमन सोच रहा था कि उसे nili diary के निन्यानवे खाने को पूरा करने का ये मौका हाथ से नहीं जाने देना चाहिए, पर न जाने क्यों उसके हाथ पांव शिथिल पड़ गए। बड़ी मुश्किल से अपने को छुड़ाकर वह खड़ा हो गया। What's wrong with you? Zara गुस्से से बिफरने लगी। Nothing, I told you I am not well. You look perfectly well. वह फिर उसकी ओर बढ़ी। पीछे की ओर सरकते हुए रमन ने काढ़े के मग को मेज पर लुढ़का दिया। ओ my God, what's a mess, कहता हुआ वह रसोई की ओर दौड़ा। Something is certainly wrong with you Raman. Zara ने रमन के गाउन की बेल्ट के नीचे की ओर आंखों से इशारा करते हुए बेहयाई से कहा। गेट आउट, गुस्से में वह चिल्लाया। Sorry, I didn't mean it. Zara एकदम ठंडी पड़ गई थी। घबरा के वह दरवाजे की ओर मुड़ी ही थी कि बैल बजी। ज़ारा ने दरवाज़ा खोला तो देखा रीमा खड़ी थी। वह उसके सीने से चिपक कर झूठ मूठ रोने लगी। What happened my darling? Reema ने रमन को देखते हुए ज़ारा से पूछा। वह उसके बाद भाग गई। Reema ji, I told her to stay away from me, but Raman की बात पूरा होने से पहले ही रीमा ने कहा, तुम्हें कुछ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है Raman. I know Zara is a little arrogant, मैं फिर आऊँगी। रीमा ने कुछ इस तरह कहा कि जैसे कि रमन ज़ारा को नहीं खुद उसे चाहता था। बौखलाया हुआ रमन मातम पुरसी कर रहा था कि एक साथ दो शिकार हाथ से निकल गए थे। Be patient Raman for my sake. ओठों पर अपनी उंगलियों को चूम कर रीमा ने रमन की ओर एक फ्लाइंग किस फेंका जो रमन को लपक लेना चाहिए था, पर वह सन्न खड़ा रह गया। रीमा एक ही वाक्य में वह न जाने कितना कुछ कह गई थी। मुड़कर पीछे देखते हुए रीमा इठलाती हुई बाहर निकल गई। वह सिर पकड़कर सोफे पर बैठ गया। रमन को लगा कि उसका कौमार्य भंग होने जा रहा हो। ये उसे क्या हो गया था? उसने मौके का फायदा क्यों नहीं उठाया? क्यों वह राजी नहीं हुआ? शायद वह जान गया था कि इन तीनों में से एक को भी छेड़ने का मतलब था पूरे परिवार से दुश्मनी मोल लेना। nili diary को उसे अब जला देना चाहिए। रीमा मौका ढूंढ रही है उसे वापस आ, आने का।
न जाने क्यों माँ और बेटी दोनों के ही साथ हम बिस्तर होने के विचार से ही उसे वितृष्णा हो रही थी। उसी रात को रमन ने अपने सूटकेस भरे और सेंट ओलंबस जा पहुंचा। उसके माँ बाप हैरान हो गए। वह पहले कभी उनके पास रहने नहीं आया था। अगले दिन टीना और आयशा आधम की, अभी निन्यानवे के चक्कर में ही अटके हो या? आयशा ने मजाक में पूछा। सचमुच ये नंबर तो बड़ा मनहूस निकला। खैर मनहूस तो नहीं कहना चाहिए क्योंकि दो दो के ऑफर एक साथ आए, पर मुझे रिफ्यूज़ करना पड़ा। ओ तो ये बात है, तुम तुम्हारी मजनू जैसी ये सूरत तो कुछ और ही कह रही है। तो स्नेहा के इंतज़ार में हो? टीना ने कहा। तो रमन को लगा कि शायद वह उसके मन की बात कह रही थी। छोड़ो, उसकी बात करने से क्या ही फ़ायदा। हताश आवाज़ में वह बोला, don't worry, we will fix you with someone really nice. No thanks, मैं उन दोनों से छिपा बैठा हूँ। तुम दोनों मेरे घर गई थी क्या? हाँ, तुम्हें घर में न देखकर हमने सोचा कि तुम रीमा के घर पर ही मिलोगे। रीमा बड़ी बेरुखी से मिली। स्नेहा भी बीमार सी लग रही थी, टीना ने बताया। टीना और आयशा माँ से गप्पे मारकर चली गईं। रमन ने अपने मन को समझा लिया कि स्नेहा का इंतज़ार करना बेकार था और ये कि वह अब वापस कभी अपने घर नहीं जाएगा। अशांत, कुंठित और व्यथित रमन उधेड़ बुन में बीमार दिखने लगा। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। बेमन से वह अपनी एजेंसी में पहुंचा कि किसी तरह अपने को व्यस्त रखे। दोपहर को एकाएक उसे शीशे के बाहर रीमा दिखाई दी। वह चढ़ हो गया। उसे एजेंसी का पता किसने दिया? इसके पहले कि रीमा अंदर कदम रखती, रमन ही उठकर बाहर आ गया। वह स्वस्थ, कमसिन और ताज़ा लग रही थी। कोई उसे देखकर नहीं कह सकता था कि वह बहू बेटी वाली एक अधेड़ उम्र की औरत थी। रमन का दिमाग जल्दी जल्दी काम करने लगा। वह क्यों आई थी? ज़ारा के लिए या अपनी भूख मिटाने के लिए? कहीं अकेले में बात हो सकती है? रीमा ने मुस्कुराते हुए पूछा। यहीं पास में ही बरिस्ता है, वहाँ नहीं, कहीं प्राइवेट। रमन के कान खड़े हो गए। शायद nili diary की निन्यानवी पंक्ति को भरने का समय आ पहुंचा था। रीमा खुद आई थी चल के उसके द्वार। पूरे आठ महीने होने को आए और nili diary में वह एक भी एंट्री नहीं भर सका था। मन न होते हुए भी रीमा के साथ सोने को तैयार था। अपने कर्मचारियों को ये बताकर कि वह किसी को एक बिकाऊ फ्लैट दिखाने के लिए ले जा रहा था, रमन चाबियां लेकर निकल आया।
ये घर उसकी एजेंसी से दस मिनट की ड्राइव पर ही था। रास्ते पर दोनों नहीं बोले। एक अच्छे से घर की ड्राइव में कार रुकी, जिसके अहाते में फॉर सेल का बोर्ड लगा हुआ था। Would you like some tea? रसोई में जाकर रमन ने चाय की केतली ऑन की और रीमा से पूछा। I have not come here for tea, शोक में भरकर रीमा बोली। वे चुपचाप ऊपर सोने के कमरे में पहुंच गए। न जाने क्यों रमन को स्नेहा की याद आई। एक मन हुआ कि वह रीमा को जाने के लिए कह दे, पर फिर nili diary का क्या होगा और वह क्यों इनके घर की राजनीति में पड़े। Don't worry for condoms, I am sterilised. कमरे के पर्दे बंद करते हुए रीमा ने रमन की दुविधा भी सुलझा दी। अपनी काली स्कर्ट और ब्लाउज तह करके रीमा ने कुर्सी पर रख दिए थे। बिस्तर पर अधलेटी सी होकर उसने रमन को अपने पास बैठने का इशारा किया, जो बेहद तनाव में था। जमीन पर उतार फेंके कपड़ों की मौन मुखरता बिस्तर पर आ पसरी और उसके बदन पर सिर पेचे की बेल सी चढ़ने लगी। जैसे कि रमन ने मन में सोच रखा था कि रीमा बिल्कुल उसका उल्टा निकली। उसकी शोख अदाएं सिर्फ दिखाने भर की थीं। अपने हाथ सिर के ऊपर उठाने, टांगे फैलाने और आ आ करने के सिवा रीमा ने कुछ नहीं किया। रमन को याद आई वह अफ्रीकन युवती जिसे रमन के हाथ और पांव बांध दिए थे। शरीर पर फिसलती हुई उसकी जीभ ने रमन को इतना उत्तेजित कर दिया कि उसे लगा कि कहीं उसे दिल का दौरा ही न पड़ जाए। रमन के विचार में संभोग का अभिप्राय मनोरंजन और विश्राम था, किंतु वह बेहद तनावग्रस्त था। रीमा ने भी बिना किसी प्रेमाचार के जल्दी से जल्दी अपनी भूख मिटानी चाहिए, या फिर रीमा के पास भी एक diary होगी, लाल या गुलाबी, जिसमें वह रमन का नाम जोड़ने की जल्दी में थी। स्नेहा के पति उसका प्यार और निष्ठा उसे घर बसाने के लिए बाध्य कर रहे थे, पर रमन अपने को बांधना नहीं चाहता था और ना ही उसे अभी बच्चे चाहिए थे। I am sorry it's such a long time. एक तरह से माफ़ी मांगती हुई रीमा ने झटपट कपड़े पहने और नीचे आ गई। nili diary के अनुभव वाले खाने में रमन एक प्रविष्टि के लिए तैयार था। So when are you coming home? इस बात पर मनन करने के लिए रमन को सुकून चाहिए था, पर रीमा के मुंह की टोंटी जो एक बार खुली तो बंद होने का नाम ही नहीं ले रही थी। अपराध भावना से ग्रसित रीमा बोले चले जा रही थी। पहला ही सत्र दुर्भाग्यपूर्ण रहा था। I don't know, it's kind of embarrassing for me. Forget Zara, तुम चाहो तो मैं यहीं आ जाया करूँगी।
I will phone you, Raman ने झट उसे टोका। तुम तो अपना मोबाइल तक नहीं उठाते, वह शिकायती अंदाज में बोली। एक्चुअली मेरा मोबाइल घर पर ही छूट गया था, इस वीकेंड पर शायद आऊँ। रीमा को उसने जल्दी से ही सेंट ओलंबस के बस स्टेशन पर छोड़ दिया। कार से उतरकर रीमा ने रमन के होठों को बलात् चूम लिया। रमन ने फैसला किया कि वह ज़िंदगी में अब कभी रीमा से नहीं मिलेगा। एजेंसी में बैठा रमन सोच रहा था कि गोरियों से खुलकर इश्क लड़ाने का मज़ा कुछ और ही था। संभोग के बाद तू कौन और मैं कौन, कोई दबाव नहीं, कोई झंझट नहीं, कोई एहसान नहीं, कोई उपकार नहीं, बस प्योर फन। इंडियन औरतों की तरह नहीं कि एक बार उनके साथ सो क्या लिए कि जीवन भर का टंटा पाल लिया। रमन को ये समझ नहीं आता कि काम सूत्र के देश में संभोग पर इतना बंधन क्यों, कैसे और कब लग गए। और शायद इसी वजह से यौन कुलेख और गंदी गालियों में निकलती हैं लोगों की कुंठाएं। रमन की nili diary में अभी तक एक कुंवारी कन्या के स्वाद की प्रविष्टि नहीं थी। एक जर्मन षोडशी मिली तो बेहद खूबसूरत और स्मार्ट। ये पहली बार था कि किसी लड़की को देखकर उसका मन बस में नहीं रहा था और वह झट से मान भी गई थी। I am still a virgin. प्रेमाचार को उद्यत रमन के बदन में जैसे करंट लगा हो। रमन सिर से पांव रखे भाग लिया था। उसके दोस्तों ने उसे डरा रखा था कि वर्जिन्स बहुत मैसी होती हैं। हालांकि दिल्ली से आए रमन के भतीजे ने उसे एक बार बताया था कि भारत में तो वर्जिन के लिए आदमी ढेर सारा धन खर्चने को तैयार रहते हैं, उसका मजा ही कुछ और है। अब शायद उसे कभी मौका न मिले। nili diary के दिन पूरे होने को आए, वह थक चुका था। फोन पर रमन ने टीना और आयशा को खूब झाड़ा कि उन्होंने उसका पता उसे क्यों दिया। हम तो सोच रहे थे कि तुम खुश होगे कि निन्यानवे के चक्कर से निकल गए, आयशा ने कहा। हम तो तुमसे मिलने घर गए थे, घर के बाहर ही रीमा मिल गई और बातों ही बातों में उसने हमसे तुम्हारा पता ले लिया। टीना ने सफाई दी। हम स्नेहा से भी मिले थे, उसके गाल पर नीले पीले निशान थे। आयशा ने बताया तो रमन के कान खड़े हो गए। हमने पूछा कि यह क्या हुआ तो चौकन्नी बिल्ली सी रीमा झट बीच में आकर बोली, वह सीढ़ियों से गिर गई थी। टीना बोली, हमें तो लगता है रमन कि घर में उसे कोई पीटता है। क्यों टीना? हाँ, उसकी शक्ल देखी थी ना तुमने टीना, कैसी बीमार लग रही थी। तो मैं क्या करूं, झुंझलाते हुए रमन बोला। सॉरी, हम तो सोच रहे थे कि तुम उसे चाहते हो, हमारा फर्ज था तुम्हें बताना, अब मर्जी तुम्हारी।
रीमा के साथ हमबिस्तर होने के बाद उसकी बहू के साथ चक्कर चलाना उसे वाजिब नहीं लगा, पर विरोधी पक्ष के हर ऐतराज़ को बड़ी सफाई और शर्मनाक तरफदारी से खारिज करता हुआ रमन स्नेहा से मिलने का अवसर ढूंढ रहा था। उसकी रातों की नींद हराम हो गई थी ये सोचकर कि शायद निन्यानवे का नंबर उसके लिए लक्की हो। रमन उसी शाम को वापस घर पहुंच गया। पहले तो उसने अपनी nili diary में अट्ठानवे नंबर के आगे रीमा का नाम लिखा और उसके अगले खाने में बदतरीन लिखकर जैसे उसने अपने मन की भड़ास निकाली। उसे विश्वास था कि बेहतरीन वाली प्रविष्टि केवल स्नेहा द्वारा पूरी होगी। रीमा तो स्नेहा के पैर के मैल के बराबर भी नहीं थी। उस दिन बुधवार था। रीमा जरा सालसा सीखने गई हुई थी। डरते डरते उसने कपूर के घर की घंटी दबाई कि कहीं बाप या बेटे दोनों में से कोई घर ना आ गया हो। स्नेहा ने दरवाज़ा खोला। रमन को देखकर वह घबरा गई। Are you all right? Raman ने पूछा तो स्नेहा का हाथ स्वतः अपने बाएं गाल पर चला गया। Who hit you? Raman ने गुस्से में पूछा। मैं सीढ़ियों से गिर गई थी। बुलशिट, इस देश में तुम्हें यह सब सहने की ज़रूरत नहीं है। मैं क्या करूं? इन्होंने मेरा पासपोर्ट छिपा रखा है। डुप्लीकेट पासपोर्ट बनने में सिर्फ दस दिन लगते हैं। स्नेहा की आंखें खुशी से ऐसे चमक उठी जैसे किसी गरीब बच्चे को टॉफ़ी मिल गई हो, और फिर एकाएक बुझ गई जैसे कि धुआं छोड़ती हुई मोमबत्ती। पासपोर्ट बन भी जाए तो मैं कह किस मुंह से घर लौटूंगी? आंसू उसके गालों पर लुढ़के हुए थे जैसे धूप में चॉकलेट बहने लगे। डर के मारे वह इधर उधर देख रही थी, कहीं कोई देख न रहा हो। तुम्हारे पास मोबाइल है क्या? रमन ने पूछा। नहीं। तो ये अपने पास रखो, मैं इसकी साउंड बंद कर देता हूँ ताकि किसी को पता न चले कि तुम्हारे पास मोबाइल है। ये देखो, मेरा नंबर टॉप पर ही है, तुम्हें सिर्फ कॉल का बटन दबाना है। ओके? रमन ने अपना पुराना मोबाइल उसको देते हुए कहा। नहीं, मैं अपने माँ बाबू को फ़ोन नहीं करूँगी। सिर्फ परेशान होने के अलावा वे कुछ नहीं कर पाएंगे। आप भी मेरे लिए परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। कैसे ठीक हो जाएगा? रमन के प्रश्न का उसने कोई जवाब नहीं दिया, पर उसने देखा कि स्नेहा के चेहरे पर एक कठोरता उतर आई थी। उसे लगा कि कहीं वह कुछ खतरनाक करने की न सोच रही हो। आप जाइए, किसी ने मुझे आपसे बात करते देख लिया तो? Don't worry, यहाँ किसी को चुगलखोरी के लिए समय नहीं है। बगल वाली फ्रांसिस अपनी बैठक की खिड़की से पूरे मोहल्ले की खबर रखती है। ठीक है, मैं कल ही पासपोर्ट फॉर्म लेकर आऊँगा, तुम्हें जो याद हो भर देना, बाकी मैं देख लूँगा। बिना कोई जवाब दिए स्नेहा ने जल्दी से दरवाज़ा बंद कर लिया। वापस घर पहुंचते ही रमन ने फ़ोन मिलाया। हेलो, दूसरी तरफ से एक बेहद घबराई हुई आवाज़ आई। डरने की कोई बात नहीं है, मोबाइल को होशियारी से छिपा दो और घर में जब कोई ना हो तो मुझे फ़ोन करना, किसी को पता लग गया तो। बी बोल्ड स्नेहा, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं हूँ ना, मुझ पर तुम्हें भरोसा है ना? I promise तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आंखें बंद करके रमन आराम से सोफे पर लेट गया। आज वो बहुत खुश था। पति द्वारा स्नेहा के बदन को चाहे अतिक्रमण हुआ हो, दिलो दिमाग से वह अनछुई थी। उसे लगा कि जैसे जीवन भर वह स्नेहा के ही इंतजार में था। nili diary में सौवीं और आखिरी प्रविष्टि पक्की थी और रमन यह भी जानता था कि इस बार की एंट्री बेहतरीन होगी। ज़ारा के घर लौटते ही बगल वाली फ्रांसिस ने, जो घर के बाहर ही खड़ी थी, उसे रमन के आने की खबर दे दी। उस शाम रीमा अपनी सहेलियों के साथ गप्पे मारती हुई पीछे रह गई थी। So what so what he was doing in our absence? Zara की आंखों से अंगारे बरस रहे थे, जैसे वह स्नेहा को मार ही डालेगी। दीदी, वह तो आप ही को पूछ रहे थे। डर के मारे स्नेहा के मुंह से निकल गया, मुझे पूछ रहा था? ज़ारा को विश्वास ही नहीं हुआ। स्नेहा ऊपर अपने कमरे की ओर भागी। उसे रमन को सावधान कर देना चाहिए इससे पहले कि ज़ारा फ़ोन करके रमन से कुछ पूछे। बाथरूम को बंद करके उसने रमन को फ़ोन पर अपने झूठ के बारे में बताया। डोंट वरी, मैं संभाल लूँगा। स्नेहा की जान में जान आई। आराम कुर्सी पर झूलता हुआ रमन अब ज़ारा के फ़ोन के इंतज़ार में था। आप सभी श्रोताओं का कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।